नवरात्रि का त्योहार और माता के नौ दिन, इन दिनों में हर जगह सिर्फ रौनक ही रौनक होती है। हर शख्स माता की आराधना में लीन हो जाता है। शारदीय नवरात्र हो और गरबे की बात ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि गरबे की मस्ती के लिए तो साल भर ही इसका बेसब्री से इंतजार रहता है और हर आयु वर्ग के लोगों में गरबे का उत्साह देखने को मिलता है। गरबे में आपकी फुटवेयर से लेकर आपके ड्रेसअप तक इन सभी बातों पर ध्यान दिया जाना चाहिए। लेकिन गरबे में सिर्फ अच्छे कपड़ों से ही बात नहीं बनती, बल्कि इस समय आपका मेकअप आपकी तैयारी में चार चांद लगाता है, क्योंकि गरबा नाइट्स में हर कोई शख्स खास दिखना चाहता है और ऐसे में खुद पर ध्यान देना भी तो जरूरी है। तो आइए जानते हैं मेकअप के कुछ खास टिप्स जिसे अपनाने से आप बन सकते हैं और भी ज्यादा खूबसूरत। गरबा मेकअप की शुरुआत सबसे पहले आपके मॉइश्चराइजर से होनी चाहिए। आपको सबसे पहले चेहरे को मॉइस्चराइज करना है, जिससे कि आपका चेहरा ड्राई ना हो। इसके बाद आपको एक अच्छी क्वालिटी का प्राइमर यूज करना चाहिए, जिससे कि आपका मेकअप लंबे समय तक बना रहे। इसके बाद आप अपने स्किन टोन के अनुसार बेस का चयन करें और इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आपका बेस आपके स्किन से मैच करता हुआ हो। यदि आप अपने स्किन से एक टोन ज्यादा या कम का चयन करते हैं तो ये आपके चेहरे को भद्दा बना सकता है। चेहरे पर बेस सेट करने के बाद आप कॉम्पैक्ट पाउडर का इस्तेमाल कर सकती है। कॉम्पैक्ट इस्तेमाल करने से पहले इस बात का ध्यान रखें कि कॉम्पैक्ट पाउडर भी आपके स्किन टोन के हिसाब से हो। आंखें हमारे चेहरे का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होती है और वैसे भी कहा जाता है कि आंखें दिल का आईना होती है, इसलिए आंखों के मेकअप को बिल्कुल भी नजरअंदाज ना करें। आंखों का सही मेकअप आपकी आंखों की खूबसूरती को कहीं ज्यादा बढ़ा देता है, इसलिए मेकअप में आंखों को हाईलाइट करना बेहद जरूरी होता है। अपनी आंखों को आप बोल्ड लुक भी दे सकती है। आप चारकोल ब्राउन, डीप ब्राउन और स्मोकी ब्लैक जैसे आई शेडो का इस्तेमाल कर सकती है। मेकअप में ब्लश भी होता है बहुत जरूरी। आप अपनी स्किन के अनुसार ब्लश का चयन कर सकती हैं। ब्लश को हल्की सी स्माइल करते हुए लगाएं। साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि सिर्फ गालों पर ही आपको ब्लश नहीं लगाना है। ब्रश को कुछ इस तरह से घुमाएं जिससे कि आप गालों से लेकर कनपट्टी तक ब्लश को लगा सके। ब्लश के बाद बारी आती है आपके होठों की। आप अगर अपनी आंखों को बोल्ड लुक दे रही हैं तो इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आप लिपस्टिक का डार्क शेड का चयन ना करें। आप लाइट लिपस्टिक का चयन कर सकती हैं।